दोजाचौबिस की सियासी जंग की तयारी शुरू हो गई है इस साल नौ राज्यों में असेंबली इलेक्शन होने वाले हैं लेकिन बात सीधे दोजाचौबिस के आम चुनाव की हो रही है दोजाचौबिस में नरेंद्र मोधी खुद मैदान में होंगे मोधी ने फाइनल प्लानिंग शुरू कर दी है जिन राज्यों में बीजिपी के लिए मुश्किल है वहां मोधी की टीम जम कर दौरा कर रही है जमेनी हकीकत का जाइजा ले रहे हैं कि क्या 2024 में किसी भी विरोधी की कोई ट्रिक चलेगी या फिर मोदी की हैट्रिक 100% कन्फर्म है 24 में क्या होने वाला है? क्या मोदी जीत की हैट्रिक लगाने वाले है? अगर हाँ तो कैसे? जवाब इन आठ लेटर्स में छिपा है H यानी हिंदुत या कहें हिंदू नेशनलिजम A यानी मोदी पर विरोधियों के होने वाले अटेक T यानी 23 का सबसे बड़ा टेस्ट R यानी राष्ट्रवाद, हिंदू राष्ट्रवाद I यानी ग्लोबल स्टेज पर इंडिया की धाथ C यानी सेंट्रल इंडिया में होने वाले चुनाव और K यानी दक्षण भारत के राजयर करना टक का इंतिहार ये कोई ट्रिक नहीं है, लेकिन फिर भी 24 में मोदी की हैट्रिक की गैरंटी दिख रही है इसमें सबसे बड़ा फैक्टर राम मंदिर ही है सबसे बड़ा गेम चेंजर भी 24 में भगवान राम की दर्शन आयोध्या में होंगे 24 में 100 करोड हिंदूओं के लिए राम मंदिर खुल जाएगा 24 में करोडों हिंदूर राम लला की दर्शन कर पाएंगे तो क्या 24 में राम के नाम पर ही चुनाव लड़ा जाएगा 23 की जनवरी से ही 24 की जनवरी का काउंटडाउन शुरू हो गया है शुरूबात अमिद्शाह ने कर दी है बात कॉंग्रिस ने आगे बढ़ाई है कॉंग्रिस क्या कह रही है क्या कर रही है आगे दिखाएंगे 40 सेकंड में सुनिए अमिद्शाह की सबसे बड़ी भविश्यमानी 2019 के चुनाओं में में पार्टी का अध्यक्स था पड़े राहूल बाबा पॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्स है तो राहूल बाबा हरोज पुत्ते थे मंदिर वही बनाएंगे तीथी नहीं बताएंगे और राहूल बाबा कान खोड़कर सुन लो और सबरूम वालो आप भी टिकिट करा लो एक जन्वरी 2024 को अयोध्यामे गकन चुम्बी राम मंदिर महाँ पर आपको तयार मिलेगा देश आजाद हुआ तब से एक कॉंग्रेसी इसको कौट के अंदर उलजा रहे मोदी जी आये एक दिन सुभे सुप्रिम कोट का फैसला आया और मोदी जी ने उसी दिन राम लल्ला के मंदिर का भूमी पुजन पूरा करकर मंदिर का निर्मान चालू कर दिए बवे राम मंदिर का 60% काम पूरा हो चुका है एक जनवरी 2024 से पहले बाकी बचा 40% काम भी पूरा हो जाएगा बीज़पी ने अभी इससे हिंट देना शुरू कर दिया है 23 के पहले हफते में ही साल के 365 तिन और 24 का सिगनल दे दिया है जो प्रफना उन्होंने दस साल पहले पुछना था वो आज पूछ रहे उनको शायद पता ही नहीं है कि मंदिर का काम इतने जुरों से चल रहा है तो ज़रूर जिस समय मंदिर बन जाएगा तो उनको भी दर्शन के लिए पूरे यह कांगरेसियों को राहुल बाबा को तारीक समझ में आना जाना चाहिए राहुल बाबा के गुरू दिखवे हैं सिंग को जो बहुत कहते हैं कि मंदिर बनाएंगे पर तारीक नहीं बताएंगे लोग आवे तारीक आईए आप भी दर्शन करिए और पूर्णे के बागीदार बनिये तारीक इसलिए बतानी पड़ी क्योंकि यहीं लोग थे जो कहते थे कि यह कहते हैं कि कसम राम की खाते हैं मंदिर वहीं बनाएंगे तो नितिज़े भी कहते थे ना कॉंग्रेस के राह करें लेट बताये तो इनको दिक्कत तो राम का भव मंदिर बन रहा है तो भीत्र से तो यह लोग जलेवे हैं कि 2024 जन्वरी में रामलला के दर्शन करेंगे रामभक्त उस राम जनभूमी के मंदिर में करेंगे जिसके लिए लाखों रामभक्तों का बलिदान हुआ है और उस पर जो सवाल उठाते हैं वो तो सोयम सिर्राम भक्तों की नजर में सवाल बने हुए है राम का आश्रिवात किसे मिलेगा? इधर हिंदू नेशनलिजम के सबसे बड़े नेता नरिंद्र मूदी है उधर मूदी को कॉपी करते मंदिर मंदिर द्वारे द्वारे घूंते राहुल गांधी है तो क्या 24 में राम मंदिर बनने के साथ ही चुनावी सीजर में हिंदू नेशनलिजम के ध्वजवाहक मूदी ही बनेंगे? और क्या राहुल पीछे पीछे ही चलेंगे? बीजबी ने राम मंदिर के बनने की तारीख बता दी है कॉंग्रेस के खेमे में तारीख के एलान के साथ ही हलकंप मचा दी है तभी तो जो राहुल भारत जोडो यात्रा में राम नाम जप रहे हैं जैस या राम जैस या राम कह रहे हैं उनी राहुल के पार्टी के अध्यक्ष मुँ में राम बगल में छुरी वाला स्लोगन कर रहे हैं भगवान के नाम के आगे जूटों का सरदा लिख कर मुदी पर अटेक कर रहें आमित शाह को ताना मा रही हैं सब कैमरे पार रिकॉर्डिड है शाह जाते हैं वो कहते हैं बई राम मंतीर बन रहा है एक तारीक उसका उद्गाटन है अरे ठीक है सभी लोग तो भगवान में आस्ता रखते हैं लेकिन आप क्यों घोशना करते हैं इसकी वो भी चुनाओं में और आने वाले चुनाओं में वो यह कह रहा है कि में में चुनाओं रहता है तो फस्ट जन्यवारी में वहां राम मंदिर का उद्गाटन होगा आप को नोते बोई बोलने का क्या राम मंदिर के पुझारी है याँ क्या राम मंदिर के वहां महंत है याँ वाँ के मांत लोग बोलने दो, सादू संत बोलने दो, आप क्यों है आप पोलिटिशन है मुकमे राम बगल में चूरी और ये चूरी लेके घूम रहे हैं, समाज को डिवाईड कर रहे हैं, जाती जातियों में जगड़ा लगा रहे हैं जैसे जैसे राम मंदिर का काम फुल स्पीड में चल रहा है वैसे वैसे राम मंदिर के बहानी मोदी पर अटेक की इंटेंसिटी भी बढ़ती जा रही है भारत जोडो यात्रा में कॉंग्रिस अटेकिंग है बिहार में आरजेडी के निताओं ने मोचा संभाल लिया है आरजेडी के प्रदेश धक्ष ने आयोध्या में बन रहे राम मंदिर पर ही सवाल खड़े कर दिये हैं ये कहकर भुचाल ला दिया है कि आयोध्या में राम को कैद नहीं किया जा सकता राम मंदर का निर्मान तो नफरत की जमीन पर हो रहा है रख भास शिवरी के शोबरी में हुआ खुर्य हुआ भारत राम का नहीं रहेगा क्यों एका रहेगा पत्थरों के बीचे अब रहेंगे हमारी श्वज बेख नहीं आ रहे है कि तो लोगों के सवाल का वहा हम जवाब का दे़े हुआ अपनी बात पर कायम है जो आपने कहा है मैं कुछ भी नया नहीं कहा हूं जो पहरे से लोग कहते रहे हैं उसे को मैं दोहरा दिया हूं लेकिन आपने कहा ने कि नफरत की जमीन पर ये मंदिर बन रहा है ये लोग कहते हैं लोग कहते रहे हैं तो मैं उसको दोहरा दिया हूं ल ओर राम के महत्ता को हमें नहीं घठाया. अब ने यह भी काहा कि जो राम है वो पत्थरों में कैदों करर रहा हैं और अब जो राम के चाहने वाले हैंडो वो यह जो की पहले हुआ कड़ते हैं. अब राम की हार लोगों के अपने परिवाशा है. पूछने वाले और जबाब देने वाले दोनों जानते होंगे हम कहां रोखने जा रहा हैं हमने तो कहा कि राम भ्यापक है आपने कुछ भी ऐसा गलत नहीं कहा है आप अपनी बात पर कायम है भविर राम मंदिर पर आरजेडी के नेता के दिये विवादित बयान पर अब दिल्ली से लेकर भी हार तक यूपी से लेकर देश के अलग-अलग हिस्तों तक बवाल मच गया है बीजपी ने इसे बड़ा मुद्दा बना दिया है लेकिन जगदानन सिंग को अभी भी रत्ती भर का पश्तावा नहीं है जगताब आबू लालू यादव तेजस्वी आदव यह लोग हैं जिनको की एक वर्ग विश्यस का बोड चाहिए यह तुस्तिक करन की राजिती करके और हिंदू समाज को बांट कर यह राजिती करने वाले लोग हैं तो बहुती अपती जनक ब्यान और यह समाज में नफरत विद्वेश पैदा करने वाला ब्यान है तो जगताब आबू जो का रहें कि वह नफरत की भूमी है गरिवों का उसे विरोध है और जो जो भाशा उनोंने प्रयोग किया है तो यह बहुती अनुचित है और यह पेक्षा उनसे उनकी पार्टी सुतिय पेक्षा थी कि वह इस प्रकार की बात बोल सकते हैं कि जगताबू बहुत मैं चोट सीजन्ड आदमी है तो मैं तो मेहर सरकार से कहूंगा कि उनके खिलाफ और देशद्रों का मुकदमा दर्ज कि जाना ना चाहिए जा को मफी तो मंगनी चाहिए उनको क्श्रीराम ले नहीं है पर देश दरों का मुकदमा दर्ज को शूरू मस्जich LH Uzadu 33 नहीं और नहीं है यह राम जयस्री यह उर्टी इसरी राम हैं हो एयानि बहुन enormous आप सकता लेकिन हे रामुर जहिसिरा में क्या उनतर है सब तो राम की आराद न और को बीज़िपी ने fifteen का विरूद है क्या कहना चाहते हैं किया करना चाहिए मैं समझ रहा हूँ नहीं वहीं बता है ही राम जैसिर राम और शिया राम सवाल ये भी है कि 24 के लिए क्या नरेंदर मुदी सिर्फ राम भरोसे या काम भरोसे भी है जवाब ये कि 23 और 24 के लिए अगले 16 महीने में मुदी के बास 16 राम भान है 23 के जनवरी महीने में किसी से भी पूछ लीजी तो एक ही जवाब आता है कोई नहीं है चक्कर में कहां पड़े हो चकर में इस वक्त सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं पूरी दुनिया में मुदी टॉप पर हैं 7 जनवरी 2023 की मुदी की रेटिंग आ गई है 37% के साथ मुदी फॉर्स पोजीशन पर है सारे सर्वे, सारे पोल्स यही हिंड दे रही है कि अगर इस वक्त चुनाओ हो जाएं तो मुदी ही हैट्रिक लगाएंगे एक सर्वे में 52 पर्तिशत लोगों का मानना है कि मुदी पक्के तौर पर फिर से प्रधान मंत्री बनेंगे करीब 58% लोगों को लगता है कि हिंदूओं के राजनेते और सामाजिक रूप से एक जोठोने में मुदी की बड़ी भुमिका रही है तो क्या 24 में मुदी सारे रिकॉर्ड तोड़ेंगे क्या 350 प्लस का आंख़णा पार करेंगे 24 वाले मिशन का पहला बड़ा प्रयोग 23 में होगा राहुल भारत जोड रही है लेकिन मुदी विश्य जोडने के मिशन पर रटे है G20 से मुदी पूरी दुनिया को इंडिया की बिग पिक्चर दिखाएंगे इस इवेंट को नेशनल प्राइड से जोड कर भारत की ग्लोबल लीडर यानी विश्य गुरू वाली छवी पेश करेंगे मुदी खुद फ्रेंट से लीड करेंगे अमेरिका, चीन, रूस, फ्रांस, जर्मनी और बिटेन जैसे देशों के राष्टा ध्यक्षों के मेजबान बरेंगे मुदी इंटरनेशनल ओडियंस को तो एंगेज करेंगे ही 24 के लिए डॉमेस्टिक ओडियंस के दिल और दिमाग पर भी अपनी छाप छोड़ेंगे मुदी इस वक्त पूरी दुनिया में सबसे जाधा पसंद किये जाने वाले वर्ल्ड लीडर है और इंडिया में भी उसका असर दिखता है The Prime Minister decided that we would have our 200 meetings across the country. He said it is not necessary to confine it to Delhi. He said, पतेक राज की अपनी विबंता, अपनी विरासत, सुंदर्ता, संस्कृति, आभा, अतित्या है और उनको हमें शोकेस करना चे. If you see that Prime Minister Modi is probably one of the most sought-after leaders in the world for any global decision-making that you have, whether it's in climate change, whether it is in issues that are political in nature or economic in nature, he's always called in. He's been called in to all of the recent G7 summits. अपन दिलाने का काम किया है. आज दुनिया भर में, मोदी जी, किसी भी देश में जाते हैं, तो मोदी मोदी के नारे लगते हैं, एक कॉंग्रेस वालों को पेट में दर्द होता है. अरे कॉंग्रेस वालों, जर आकल इस्तमाल करो, बगवान ने दी है तो, ये मोदी मोदी के जो नारे है न, वो नरेंद्र मोदी के लिए नहीं लग रहे हैं.